फिल्म टार्जन दा वंडर कार फेम अक्टर वसल सेट जो इन दिनों नागन सिक्स में नजर आ रहे हैं पर एक्ट्वर में वो एक सॉफ्टर इंजीनियर बनना चाहते थे पर कैसी उनकी डेस्टेनी ने उन्हें बनाया एक फेमिस अक्टर क्यों आजाए देगवन को वो अपना बड़ा भाए मानते हैं और आखिर कैसे स्टार्ट हुई थे इश्टा दत्ता के साथ उनकी लव स्टोरी तो हेलो माई फैमिलीज मैं हूँ आईशा और वेलकम है आपका स्टोरी विद आईशा में वसल सेट का जन 5 अगस्ट 1980 का मुंबई महरास्ट में हुआ था और वो एक गुजराती फैमिली से बिलॉंग करते हैं वसल ने अपने स्टडी उत्पल सांग भी ग्लोबल स्कूल से करी फिर मेठी बाए कॉलिज से उन्होंने मैथमाटिक्स में ग्रुज़ेशन करा वसल कहते है कि उन्होंने सोच लिया था कि वो एक सौफ्टर इंजीनियर बनेंगे पर डेस्टिनीर को कुछ और ही मनजूर था देरसल जब वो फर्स्ट इयर में थे तब वो एक फ्रेंड के घर पढ़ने जाते थे और उनकी जो फ्रेंड की मा थी वो फिल्मी बैक्राउंड से थी उन्होंने वत्सल को कहा कि एक टीवी शो का ओडिशन चल रहा है और उसमें एक यंग लड़के के नीड है एक बार तुम कोशिश क्यों नहीं करते वत्सल को लगा कि इतने लोग ओडिशन देते हैं सब हीरो तो नहीं बन जाते हैं इसलिए उन्होंने भी रैंडमली पर जैसे तैसे उन्होंने अपने फैमली को समझाया मगर उनके फादर ने उन्हें वार्डिंग दे के सोखो करने के बाद वो पहले अपने पढ़ाई पूरी करेंगे दैन अपने करीर के बारे में सोचेंगे वत्सल ने अपने फादर के बाद मानी और सोटिंग स्टार्ट करी ये शो बेस था जया नाम के एक टीनेज लड़के का जो बोर्डिंग स्कूल में पढ़ाई करता है और जया का कारेक्टर वचसल ने प्ले किया था जब ये सो टैली कास्ट हुआ तो ओर्डियंस टों इतना पसंद किया कि वचसल जया के नाम से बहुत फेमस हो गए पर इं अबास मस्तान ने फिल्म टार्जन दा वंडर कार का प्लाइन किया था जिसमें इनुसंट और सिंपल लड़का चाहिए था जो ने मिल नहीं रहा था तब ही अचानक किसे ने उनको वचसल को फोटो दिखाया और उनके कुछ वीडियो प्ले किये अबास मस्तान ने वचसल क काल किया और उन्हें मिलने बुलाया जब वहां गए तो उन्होंने एक शर्ट पहनी थी जो बहुत लूस थी और अबास मस्तान ने देखते ही उन्हें इस फिल्म के लिए अप्रोच कर लिया जिसमें अजय देखवन भी थे और वह अजय देखवन को अपना बड़ा भाई म दिखला जा रियालेटी सो से कमबैक करा मगर उनके लाइफ का बिक बिक साबित हुआ सिद्धार प्रियदर्शी के सो एक हसीना थी जहां उन्होंने सौर्य गौइंका का किर्दार निभाया था जो एक ली चोल था इस सो की वजह से उन्हें काफी पॉपुलारिटी मिली और का कैम्यो होने वाला है वचल कहते हैं कि नेहा सुलंकी और तेजस्वी प्रकास के साथ काम करना उनके लिए प्राउड मोवमेंट है क्योंकि यह दोनों अपने काम को लेकर बहुत पैसनेट है और नेक्स लेवल के अक्रिस है वैसे आपको वचल कैसे लगते हैं और कॉन सास और टीवी शोज में स्पेशल अपैरंस में भी नज़र आया है वचल ने मुस्ट एक्सपैंसिव फिल्म आदी पुरुष में भी काम करा है जिसमें उन्होंने इंद्रजीत का कैरेक्टर प्ले किया है और यह उनका डैब्यू फिल्म है तैलको इंडिस्ट्री में खैर बात पैंसे भी रिक्वेस्ट करा है कि वो एक प्यारा सा नाम उन्हें सजस्ट करें वसल अपने लव लाइफ के बारे में कहते है कि इसी तरह के साथ उनकी दोस्ती शोगत्म हो जाने के बात बढ़नी शुरू हुई और उनका मिलना चुलना स्टार्ट हो गया इसी दौरान उन् को एक बार हीरो बनने का मौका ज़रूर मलता है बस फर्क इतना है कि आप उस अपॉस्टनटी को किस तरह हैंडल करते हो अगर आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग ढल गए तो आपको आपके मनसुल ज़रूर मिलेगी जो उनके लिए उनका सकस मन्दरा है तो यह थी प्यार इसी लाइफ जर्णी वसल सेट के उपर आई होफ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आप इसी तरह के लाइफ जर्णी इस वीडियो देखना पसंद करते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए और हमारी फैमली का हिस् कि दोो दोओे सेखना से समस्द刃 कर दyrा सी तरह कर दो नषीमारे जर्णी थे जर्णी रणी एकर रपको rh medidas काया है तो करते हैं तो ट्रहुवाली को एम और हैरे तो वेले विफ जलस वेले य Catholicरत्तolutionत ऍेया हमको पत्सूरिए जर अटलैए टारari